Varadlaxmi vrat के दिन मां लक्ष्मी की पूजा करने के लिए ये उपाय किए जा सकते हैं। सुबह स्नान करने के बाद मां लक्ष्मी की पूजा करें। मां लक्ष्मी के चरणों में 11 पीली कौड़ियां अर्पित करें। कुछ समय बाद कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अलमारी या तिजोरी में रख दें। घर में शुभ मुहूर्त में श्री यंत्र की स्थापना करें। शाम को घी का दीपक जलाकर महालक्ष्मी मंत्र ओम श्रीं ह्रीं श्रीं नमः का जाप करें। महिलाएं रंगोली बनाएं और हल्दी कुमकुम से स्वास्तिक का निशान बनाएं। Varadlaxmi vrat के दिन सुबह स्नान करने के बाद मां लक्ष्मी की पूजा करें और मां लक्ष्मी के चरणों में 11 पीली कौड़ियां अर्पित करें। कुछ समय बाद कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर अलमारी या तिजोरी में रखें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है और धन की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में माता लक्ष्मी को धन, संपदा और समृद्धि की देवी माना जाता है। इस कलयुग में सब पैसा कमाने की होड़ में लगे हुए हैं और जिस पर माता लक्ष्मी की कृपा हो जाए उसको आर्थिक तंगी कभी नहीं सताती। देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए श्रावण माह के शुक्ल पक्ष को पूर्णिमा से पहले आने वाले शुक्रवार को वरलक्ष्मी का व्रत किया जाता है। जैसा कि नाम से पता चलता है, वरलक्ष्मी मतलब वर देने वाली लक्ष्मी, जो भक्तों की समस्त इच्छाओं को पूरा करती हैं। वरलक्ष्मी को माता लक्ष्मी के 8 स्वरूपों में से एक माना जाता है। वरलक्ष्मी देवी का अवतार दूधिया महासागर से हुआ, जो क्षीर सागर के नाम से भी जाना जाता है। 7 कन्याओं को घर बुलाकर चावल से बनी खीर खिलाएं। पूजा के बाद 7, 11 या 21 सुहागिनों को सुहाग की सामग्री भेंट करें। अगर दिन में पूजा न कर पाएं, तो संध्या में मिठाई का भोग लगाकर देवी की आरती करें। एक पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शंकर ने माता पार्वती को इस व्रत का महत्व बताते हुए बोला, मगध देश में कुंडी नाम का एक नगर था। वहां एक आदर्श स्त्री चारुमती रहती थी, जो अपने परिवार की देखभाल कर अपना जीवन व्यतीत कर रही थी। चारुमती माता लक्ष्मी की बहुत बड़ी भक्त थी। एक रात्रि माता लक्ष्मी ने चारुमती के स्वप्न में आकर वरलक्ष्मी व्रत का विधान बताया। चारुमती ने अपने आसपास की सभी महिलाओं के साथ यह व्रत विधि विधान से किया, जिससे उनके घर स्वर्ण से भर गए और उन सभी के परिवार वालों को सुख समृद्धि प्राप्त हुई। इस दिन प्रातः जल्दी उठकर घर की साफ सफाई करनी चाहिए। नित्य क्रिया से निवृत्त होकर पूजा स्थान को गंगा जल से पवित्र करना चाहिए। माता लक्ष्मी की मूर्ति की स्थापना कर उनको नए वस्त्र, कुमकुम और जेवरों से सजाएं, साथ ही एक कलश भी स्थापित करें। कलश के चारों ओर चंदन लगाएं। पान, सुपारी, आम के पत्ते, हल्दी, कुमकुम, नारियल सब कलश को अर्पित करें। माता के प्रसाद के रूप में सामर्थ्य अनुसार फल, मिष्ठान अर्पित करें।
धूप दीप कर varadlaxmi vrat की कथा पढ़ें। व्रती दिन भर निराहार रहे। धन, वैभव, समृद्धि, सुख और संपत्ति ऐसी वस्तुएं हैं जिनकी इच्छा हर व्यक्ति करता है। शास्त्रों में इन वस्तुओं को प्राप्त करने का सरल माध्यम है varadlaxmi vrat, जो श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की दशमी को मनाई जाती है। ये व्रत अधिकतर कर्नाटक और तमिलनाडु में रहने वाले करते हैं। वरलक्ष्मी से वरदान और लक्ष्मी दोनों प्राप्त होते हैं। संतानहीन महिलाएं ये व्रत करें तो उनके घर आंगन में जल्दी ही किलकारियां गूंजने लगती हैं। सौभाग्यवती महिलाओं का सौभाग्य अखंड रहता है। यदि पति पत्नी दोनों मिलकर इस व्रत को करते हैं तो दोगुना फल प्राप्त होता है। मान्यता है कि varadlaxmi vrat रखने वाला व्यक्ति अष्टलक्ष्मी पूजन जितना पुण्य प्राप्त करता है। जो व्यक्ति व्रत करने में सक्षम न हो वो ये पूजा करने से वैभव और संपत्ति दोनों प्राप्त कर सकते हैं। उनके घर से दुख और दरिद्रता सदा के लिए बाहर चले जाते हैं। धन, वैभव, समृद्धि, सुख और संपत्ति ऐसी वस्तुएं हैं जिनकी इच्छा हर व्यक्ति करता है। शास्त्रों में इन वस्तुओं को प्राप्त करने का सरल माध्यम है varadlaxmi vrat, जो श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की दशमी को मनाई जाती है। ये व्रत अधिकतर कर्नाटक और तमिलनाडु में रहने वाले करते हैं। वरलक्ष्मी से वरदान और लक्ष्मी दोनों प्राप्त होते हैं। संतानहीन महिलाएं ये व्रत करें तो उनके घर आंगन में जल्दी ही किलकारियां गूंजने लगती हैं। सौभाग्यवती महिलाओं का सौभाग्य अखंड रहता है। यदि पति पत्नी दोनों मिलकर इस व्रत को करते हैं तो दोगुना फल प्राप्त होता है। मान्यता है कि varadlaxmi vrat रखने वाला व्यक्ति अष्टलक्ष्मी पूजन जितना पुण्य प्राप्त करता है। जो व्यक्ति व्रत करने में सक्षम न हो वो ये पूजा करने से वैभव और संपत्ति दोनों प्राप्त कर सकते हैं। उनके घर से दुख और दरिद्रता सदा के लिए बाहर चले जाते हैं। पूजन प्रदोषकाल के समय स्नान कर घर की पश्चिम दिशा में एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर उस पर केसर मिले चंदन से अष्टदल बनाकर उस पर चावल रख जल कलश रखें। कलश के पास हल्दी से कमल बनाकर उस पर माता लक्ष्मी की मूर्ति प्रतिष्ठित करें। माता लक्ष्मी की मूर्ति के सामने श्रीयंत्र भी रखें। कमल के फूल से पूजन करें। इसके अलावा सोने चांदी के सिक्के, मिठाई और फल भी रखें। इसके बाद माता लक्ष्मी के आठ रूपों की निम्न मंत्र के साथ कुमकुम, अक्षत और फूल चढ़ाते हुए पूजा करें। ओम पहिनी पक्षनेत्री पक्षमना लक्ष्मी दाहिनी वाच्छाभूत प्रेत सर्वशत्रु हारिणी दर्जन मोहिनी रिद्धि सिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। ध्यान रखें, क्रोध, वैमनस्य, ईर्ष्या, जलन, नफरत और बेईमानी जैसे भावों से दूर रहना अति आवश्यक है। मन की सरलता से सारे तंत्र मंत्र यंत्र सिद्ध होते हैं।